नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अंशुकुमार सिंग और आप देख रहे हैं अंशुक क्रियेटिव हमारे और आपके चनल पर हम दोनों का स्वागत दोस्तों दोस्तों आज हम बात करने के लिए हैं स्टोन मैसनरी वर्क के बारे में मतलब कि पत्थर का जो फॉटिंग है उसके बारे में क्या हम पत्थर का स्टोन मैसनरी वर्क कर सकते हैं या करवा सकते हैं बहुत लोगों का यह कोश्चन भी है कि हम अपने प्लिंथ वीम के नीचे ब्रीक वर्क की जगह पे हम स्टोन मैसनरी वर्क करवा सकते हैं मैं को यह कमेंट भी आया था एक बार आप आप लोग आफ़े यह कोज्ट का जवाब जोन आची वीडियो में आपको दूंगा सबसे पहली बात इस्तों में डी वर्क होता कहां पर है मैक्सिममली स्टोन मैशनेरी वर्क लोड बेरिंग स्ट्रक्चर में होता है अब लोड बेरिंग स्ट्रक्चर क्या होते हैं लोड बेरिंग स्ट्रक्चर दोस्तों वह होते हैं जहां पे आपके ब्रिक वॉल के उपर ही आपका स्लैब कास्ट होता है सब कुछ आपके ब्रिक व भेक्षे च89 इपधि पत्थर की दिवार ए मचलथ इंहीं के ऊपर ही मोडुना, च्छत का उर् जितने भी दिवारों का सब कुछ का लोड उनुह दिवारों काहलों का लोडु दिवारों के ऊपर ह 술 अश्प रिविद्धिटें बेल्डिंग घर तो उनके दीवारे भी 9-10-10-14 इंची मोटी हुआ करती थी तो इस कारण से वह दीवारे लोड बहुत अच्छी दाच उठा लेती थी की का यूज करना उसके आगे वह आपको उपर नहीं बनाना है तब तक तो बात एकदम ठीक है आप बनवा सकते कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आपको अगर फ्यूचर स्टिक सोच के चल रहे हैं आप दो मंजिल तीन मंजिला को बनाना चाहते हैं तो यहां पर आप करूंगा कि की मेन बात है कि स्टोन में ऐड अगर आप सिर्फ लोड बेरिंग उस्ट्टे बनाजाते हैं तभी आपको कर वाना चाहिए और यह तो यहां पर होता कैसे है बड़े बड़े पत्थर को मंगाया जाता है जो कि काफी कम कोस्ट में आपको एवलेबल हो जाते हैं इट के अक्वर्डिंग और उसके बाद बाद एक चोड़ी मोटी दिवार स्मयगी अठारा इंचे तक की दिवार ली जाती है और दोस्के दोनों तरफ पत्थर दिया तर बीश्यवर हो गैप में स्टोर ब्लस डाल करके उनको मोटा आर्ट से फिल कर दे आता है इसे सबसे स्टोर मेसरी वर्क होता है अगर आप उन दिक्तिकों को साथ करना चाहते तो एक पर कर भी सकते हैं प्लस दूसरी बात नहीं मैं अपनी तरफ से कभी सेजेस्ट नहीं करूंगा कि आपको स्टोन मेशनरी वर्क प्लिंद बीम के नीचे करना चाहिए दूसरी बात यह अगर आप लोड बेरिंग प्लिंद बीम का यूज क्या होता है आपके कॉलमों को एक बांध बांध गर रखता है एक जगह पर अगर आप लोड बेरिंग स्ट्क्चर आत बना रहे हैं तो ऐसे मैं कहूंगा कि आप हमेशाब प्रकॉशन लें खासकर जब दो मंजिला तीन मंजिला बना रहे हैं लोड प्रोपर आर्किटेक्ट से को हायर करके इससे बैनेफिट यह होगा कि लोड गरिंग स्टुक्चर जो है आप बहुत अराम से बना पाऊगा क्योंकि लोड बेरिंग स्टुक्चर में बहुत कुछ जज़ करना पड़ता है कि यहां बना रहे हो वहां की जमीन कैसी है वह हाड स सॉफ्ट सॉइल है बालु वाली सॉइल है तो वह अलग तरह से जज़ करना पड़ता तब आप लोड बेरिंग स्टुक्चर में तो यह सब जच करने के बाद ही आप स्टोन का स्टोन में स्टोन करवाएं बांकि मैं आपको सुझेस्ट करूँगा कि हमेशा आप कोशिश कर स्टोन के थोड़ा सा खर्चा ज्यादा पड़ता है फ्रेक्ट में फ्रेम फ्रेम स्टोफ जया लेकिन कांग हर में काफी लोग कॉस्ट के कारण की दो तो यहां पर बना सकते कोई दिक्कत नहीं है हाँ लेकिन आप दो मंजिला तीन मंजिला कर भी अगर सोचते हैं तो से में लोड बेरिंग स्टेक्चर के ऊपर आप ना ही बनाए तो ज्यादा बेनेफिट रहेगा बाकि पुरानने टाइम से चला रहा है लोड बेरिंग स्ट्रेक्चर लोगों ने इस पर भी दो मंजिला मक कर सकते हैं नहीं कर सकते करना चाहिए तो इकोश्यजीन बरस में नहीं करना चाहिए को नहीं करना चाहिए जैहिंद नहीं वhesia मारत करतيل है पर समय से पहले मैं आप लोगों से हाजिँड करना चाहूं आज कि नीचे लाइक को डिंदा आख सब्सक्राइब कर ले सब्सक्राइब करने को नोटिफिकेशन बेल होजाना बिलुपन नबिलुपन नबिलुपन